नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे खास कार्यक्रम संजीवनी में। आपके साथ मैं हूं सोनाली शर्मा। दर्शकों, संजीवनी कार्यक्रम के जरिए हमेशा हमारी ये कोशिश रहती है कि आप सभी तक स्वास्थ्य संबंधी जो भी आपकी समस्याएं हैं उनका सही उत्तर आप तक पहुंच सके। इसके लिए इस कार्यक्रम के जरिए हमेशा हमारी ये कोशिश रहती है कि हम अलग-अलग स्वास्थ्य संबंधी जो विशेषज्ञ हैं उनको अपने कार्यक्रम में आमंत्रित करें ताकि आपकी जो भी समस्या है उसका हल आप तक पहुँच सके। आज भी हमारे साथ एक बेहद खास मेहमान हैं जिनसे हम जानकारी आज हासिल करेंगे अर्थराइटिस नामक बीमारी की। जी हाँ, अर्थराइटिस की अगर बात करें तो बेहद आम ये बीमारी अब होती जा रही है। अर्थराइटिस मतलब यानी कि अगर कहा जाए तो जोड़ों यानी कि जॉइंट में सूजन और इससे एक दर्द पैदा होता है जो बेहद असहाय होता है। अमूमन देखा जाए तो बुजुर्गों में ये बीमारी होती है, लेकिन आजकल की जो जीवन शैली है उसके आधार पर अगर कहा जाए तो कई कम उम्र के लोगों में भी अर्थराइटिस की समस्या देखने को मिल रही है। अर्थराइटिस आखिर क्यों होता है, ये कितने प्रकार का है और इसका समाधान किस तरह से किया जाए, इसके लिए आज हम बात करेंगे। बेहद खास मेहमान हमारे साथ इस वक्त स्टूडियो में उपस्थित है। हमारे साथ हड्डी एवं जोड़ विशेषज्ञ डॉक्टर बी के एस संजय हमारे साथ इस वक्त स्टूडियो में उपस्थित है। सबसे पहले उनका स्वागत करते हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत आपका हमारे कार्यक्रम में।
नमस्कार नमस्कार।
तो सर, जैसा कि अभी हमने अपने दर्शकों को बताया कि आज हम अर्थराइटिस पर आपसे जानकारी लेंगे। सबसे पहला सवाल सर मेरा आपसे, अर्थराइटिस क्या है, कितने प्रकार का होता है?
देखिए, आपने बिल्कुल सही सवाल जो आपने पहले कहा है कि आजकल पहले तो ये बीमारी बूढ़ों में होती थी, लेकिन आज जीवन शैली की वजह से दूसरे लोगों में और जवान लोगों में भी हो रही है। आपने पूछा कि किस तरह की होती है। देखिए, जैसे आर्थराइटिस कहें या गठिया कहें, अपनी भाषा में गठिया, गठिया मतलब गांठों, और गांठों का मतलब है जोड़। जिस जोड़ में दर्द हो उसको हम गठिया कहते हैं। इंग्लिश में कहें उसको हम आर्थराइटिस कहते हैं। और दूसरा आपने एक सवाल पूछा कि गठिया कितने तरह की होती है, आर्थराइटिस कितने तरह की होती है। तो आम आदमी हर जॉइंट के पेन को या जोड़ के दर्द को गठिया समझता है या आर्थराइटिस समझता है। डॉक्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से या हम लोग डॉक्टर के नाते ये बताएं कि क्या होता है, तो इसमें कारण जिस गठिया का अलग होता है तो उसके लिए हम अलग गठिया आर्थराइटिस कहते हैं। दूसरे का मेनली जो हम आज बात करेंगे वो दो ही तरह की गठिया की बात करेंगे। एक तो जो आपने पहले कहा कि उम्र बढ़ने पे जो होती है, जिसको हम कहते हैं बुढ़ापे का, भाई बुढ़ापे में गठिया हो गया है। बुढ़ापे का गठिया का मतलब है एज रिलेटेड आर्थराइटिस। जैसे जैसे आपकी उम्र बढ़ती है आपको आर्थराइटिस। यदि हम आपको बिल्कुल निश्चित है कि आपने भी सुना भी होगा और हो सकता पढ़ा भी हो कि जैसे जब जन्म होता है तो आदमी में वृद्धि होती है, और वृद्धि होती है तो उसके साथ बीमारी होती है, और बीमारी के साथ बुढ़ापा भी आता है, और बुढ़ापे के साथ मौत भी होती है।
तो ये ज़िंदगी के सब स्टेजेस हैं और गठिया कोई ऐसी नहीं है। बहुत से लोग पूछते हैं डॉक्टर साहब हम ही को हो गई है, तो हम कईयों से ये कहते हैं कि आप ये बताइए कि आपकी क्या मम्मी भी पापा भी बूढ़े बूढ़े हुए थे कि नहीं? हाँ हुए तो वो भी, तो क्या आपने देखा नहीं कि वो कैसे चलते थे? हाँ लंगड़ा के तो वो भी चलते थे। तो ये कोई ऐसी बीमारी नहीं है कि वो आपको हो गई। आप ये समझ लीजिए जो यहाँ पैदा हुआ है सबको गठिया की बीमारी हो।
बिल्कुल। तो डॉक्टर साहब, मुख्य कारण इसके पीछे क्या माने? उम्र आपने बोला, लेकिन क्या खान-पान भी उस चीज़ को प्रभावित करता है?
बिल्कुल आपने सही कहा है। यदि आपको इसको बहुत साधारण शब्दों में बात करें तो ये है कि जब किसी चीज़ को घिसना होता है तो उस पर आप जितना ज़्यादा वजन लगाते तभी वो चीज़ घिसती है। आपने जिन्होंने मसाला पीसा होगा, हम दर्शकों से कहेंगे, और दादी होंगी नानी होंगी, उन्होंने ज़रूर पीसा होगा। जितना जोर लगाते हैं उतना ही मसाला पिसता है, तो इसलिए जितना जोड़ों पर जोड़ लगता है उतने ही जोड़ जल्दी घिसते हैं। अब आपने दूसरी बात कही कि जीवन शैली की बात है, उसमें आप ये देखिए कि जो जोड़ 50 किलो के लिए बना है और उसका वजन यदि 150 किलो होगा तो आप अंदाज लगाइए वो पहले घिसेगा, 50 किलो वाले का पहले घिसेगा या 150 किलो वाले का पहले घिसेगा? तो 150 किलो वाले का तो पहले घिसना ही है। और जिसने वजन अपना 30 की उम्र में, आप सोचिए कि जो वजन उसका 50 होना चाहिए, उन लड़कियों ने 80 कर लिया तो आज नहीं उनको हो सकता, लेकिन हाँ उनका बुढ़ापा जो 60 साल में आना चाहिए, उनका मैं निश्चित तौर से कह सकता हूँ कि उन लोगों का तो पहले आ ही जाएगा। तो एक वजन का जो है जीवन शैली में वो बहुत बड़ा रोल है। दूसरी इसी के संदर्भ में हम बात कहें वजन बढ़ता कैसे है, तो वजन के दो ही बढ़ने के कारण हैं। जब हम ज़रूरत से ज़्यादा खाना खाएंगे तब हमारा बढ़ेगा, और ज़रूरत के हिसाब से हम काम नहीं करेंगे तब हम, क्योंकि हम जितना खाएं उतना खर्च करें तो हमारा कोई बच नहीं होगा, और यदि हमें काम कम है, खा ज़्यादा रहे हैं तो वज़न बढ़ना है और आपको आर्थराइटिस बढ़ना है। दूसरी आपने कहा जीवन शैली में, अब आज की जीवन शैली में आप देखें जो बहुत मामूली सी बातें हैं, दो चीज़ें हैं। आज हमारा देश है डायबिटीज़ के लिए कैपिटल ऑफ डायबिटीज़ कहा जा सकता है, दिल्ली जैसे बड़े शहरों के लिए तो ये है ही, डायबिटीज़ के भी यही है, जिसको डायबिटीज़ होगी उसका वजन बढ़ना ही है। डायबिटीज़ के बारे में खास बात बताऊं क्या होती है, क्यों डायबिटीज़ में वजन बढ़ता है। जो हम खाते हैं वो ग्लूकोज़ हमारा इस्तेमाल नहीं होता शरीर में, बल्कि वो ग्लूकोज फैट में बदल के डिपॉजिट हो जाता। तो आप ये सोचिए कि आपने जो पैसा कमाया उसको खर्च नहीं किया बल्कि कहीं जमा कर दिया, तो वो तो बढ़ना ही है। आप सौ रुपये के हिसाब से बढ़ा दिए तो महीने में बढ़ेगा, हज़ार हज़ार के हिसाब से बढ़ा दिए तो बढ़ना है तो बढ़ना है। तो डायबिटीज़ के लोगों का वजन बढ़ जाता है, और जब वजन बढ़ जाता तो एक्टिविटी कम हो जाती है। तो ये सब एक दूसरे से एक चक्कर सा है। जब आपका वजन बढ़ जाएगा, आप चलोगे फिरोगे नहीं तो और वजन बढ़ना है, और जिनका वजन बढ़ा भी है यदि वो चलते फिरते हैं तो उनका वजन भी घट जाता है। यही वजन आपके जोड़ों पे जाता है जो आपको आर्थराइटिस पैदा करता है, वो भी उम्र से पहले।
जी, तो जीवन शैली, खराब जीवन शैली कहीं ना कहीं इसका एक रीज़न हो सकता है।
मैं आपको कहूँ कहीं ना कहीं नहीं है, आप इसको निश्चित तौर पे कहिए, जो लोग सुन रहे हैं, हमारी जीवन शैली के बदलाव के ही हमारे में ये समस्याएं आ रही हैं।
जी बिल्कुल
जैसा मैंने पहले कहा है, बुढ़ापा सबको आना है, लेकिन आप ये सोचिए कि बुढ़ापे के बाद जो आर्थराइटिस आनी है वो सबको उस समय नहीं आ जाती। अस्सी साल में आर्थराइटिस होना बिल्कुल है, लेकिन जब चालीस साल में हो जाती, पैंतीस साल में हो जाती, वो दुख वाली बात है। अस्सी साल में तो सबको बुढ़ापा आना है, सबको आर्थराइटिस होनी, तो उस समय करना क्या है आपको? घर में बैठना है, घर से आपको टट्टी पेशाब करने, कौन सा आपको बाजार जाना है, कौन सा आपको खेत खलियान जाना है, कौन से आपको दफ्तर जाना। लेकिन दफ्तर जाने के समय, खेत खलियान करने के समय, घर का चौका बसन करने के समय जब आप नहीं कर पाती तो ये दुखदायक हो जाता है।
बिल्कुल। डॉक्टर साहब, जीवन शैली की हमने बात करी, क्या कमज़ोर मांसपेशियां या चोट लगना ये भी क्या वजह होते हैं आगे चलकर आर्थराइटिस के?
आपने बिल्कुल आपने सही कहा है, दोनों ही बातों का इसका है। देखिए, जिन लोगों की मसल्स वीक होंगी, यदि मसल्स वीक होंगी तो जोड़ अपने आप टेढ़े होने लगते हैं। उसका हम साधारण सा आपको तरीका बता देखते हैं। यदि बच्चा है, जब चलता है, जब वो चलता है तो पाँव उसके मुड़े होते हैं थोड़े से की तरह मुड़े, लेकिन जैसे जैसे चलता है मसल्स की मलती रहती है, मसल्स का इसका रिलेशन होता है, चारों तरफ होती हैं, इस तरफ उस तरफ, लेकिन जब एक तरफ की कमज़ोर हो जाती है तो उनको आर्थराइटिस हो जाती है और उनके पैर टेढ़े हो जाते हैं। तो आपने दूसरा आपने एक और क्वेश्चन किया था, वो क्या था इसके साथ में?
कि कभी चोट लगना उसके कारण भी?
चोट लगने से। देखिए ये कि जब किसी, ये आपने ज्वाइंट को देखा हो, हम एज ए सर्जन बता सकते हैं, ज्वाइंट बिल्कुल चिकना होता है। आप ऐसे समझ लीजिए इतना चिकना होता है जो आपने कभी संगमरमर का फर्श भी नहीं देखा और टाइल्स भी नहीं देखी होंगी, इतना चिकना होता है कि इसको इतनी स्मूथनेस होती है। ज्वाइंट की खास बात यह होती कि जब इसमें फ्रिक्शन ज़्यादा होगा तो ज्वाइंट खराब होगा, और ज्वाइंट में जितनी स्मूथनेस होगी, जितना लुब्रिकेशन होगा, वही होता है जिसको कहते हैं भाई ये तो बहुत लचीला है, कहीं भी बैठ जाता है, कुछ भी कर लेता है, देखिए है लंबा लेकिन गोल भी बन जाता है। आपने कुछ से बहुत से योगा अभ्यास करने वाले या कुछ इंस्ट्रक्टर्स को देखा होता, हमें आपको विश्वास ही नहीं होता कि उनमें लचीलापन, उनका लचीलापन सिर्फ ज्वाइंट की वजह से होता। जब किसी वजह से भी इसमें इरेगुलरिटी आ जाती, जोड़ में मतलब टेढ़ापन आ जाए या खुरदरापन आ जाए, तो कोई भी खुरदरी चीज़ पे यदि हाथ रगड़ेंगे तो उसमें दर्द होगा, हमें आपको नहीं होगा। तो वो जब जोड़ खुरदरा हो जाता है, टेढ़ा हो जाता है, जब चीज़ टेढ़ी हो गई तो उसे कहीं ना कहीं तो उस पर अलग से जो उस पर जो कहें दबाव पड़ रहा है या ताकत लग रही है या जो नहीं लगनी चाहिए, तो दर्द तो आपको करना ही है। और जब ये टेढ़े हो जाते हैं तो इनमें आर्थराइटिस बहुत जल्दी हो जाती है। चोट लगने पे जैसे तीस साल के बच्चे हैं, उनको जोड़ की चोट लग गई, तो आप उन, हम तो उनसे कह देते हैं भाई कि अब देखो, अब तुमने बेटा चोट तो लगा ली मोटरसाइकिल से, अब आप ये सोचिए जो आपको बुढ़ापा साठ साल में या सत्तर साल में आना था वो आपने तीस और पैंतीस साल में ही कर लिया। तो आप अपने हिसाब से तो आप कहने फेस से तो आप जवान लगेंगे, लेकिन घुटनों के हिसाब से, जोड़ों के हिसाब से आप बूढ़े ही हो गए।
बिल्कुल। डॉक्टर साहब, लक्षण की अगर इसकी बात करें तो क्योंकि जब भी शरीर में कहीं दर्द होता है या रेगुलर अगर वो पेन रहने लगता है तो हमें लगता है कि कहीं अर्थराइटिस तो नहीं, और अगर आपकी उम्र 50 से ऊपर है तो लोग यही मानते हैं। तो किस तरह से लक्षण हमें महसूस होते हैं और कब लग हमें ऐसा होना चाहिए कि अब डॉक्टर पे जाना चाहिए, दिखाना चाहिए?
देखिए देखिए इसमें आपने बिल्कुल दो लक्षण क्या होते हैं आप ये समझिए, जब आपके किसी जोड़ में दर्द है तो आप इसको ये समझ लीजिए कि ये साधारण तो नहीं है या नॉर्मल तो नहीं है, ठीक तो नहीं है। दर्द एक ये होती है, आप इसको दर्द के बारे में आर्थराइटिस से नहीं, किसी भी दर्द जो है ये हमारे लिए प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म है। यदि आपको कहीं दर्द हो रहा, इसके माने ये चीज़ ठीक ठाक नहीं, कहीं ना कहीं कोई दिक्कत हो रही है और उस दिक्कत को बताने के लिए शरीर को वो दर्द होता है। और यही दर्द है जब हल्का होता है तो आप इसको कहेंगे कि नॉर्मल है, ऐसी कोई बात नहीं। देखिए आप ऐसा है, हर दर्द जोड़ का वो गठिया नहीं होता है, वो आर्थराइटिस नहीं होती है। मैं सब दर्शकों को बताऊंगा कि इसको आप ना मान कि आपको एक दिन दर्द हो गया तो आपको डॉक्टर के पास जाना नहीं, उसका बताएं क्यों आपको एक दिन दर्द होता है। जिसने एक घंटे कभी किचन में खड़ा नहीं हुआ और उसको पार्टी के लिए पाँच घंटे खड़ा होना पड़ा या दिन भर खड़ा होने पड़ा, तो मैं मानता हूँ उन लोगों को दर्द होना वाजिब है और होगा भी। तो ऐसे लोगों को ये नहीं समझना चाहिए गठिया। उसका एक ये है कि जो आपका शरीर है जिस रफ्तार से बना हुआ या जिस क्षमता का बना हुआ आपके लिए, कहते हैं मुर्गी को तकियों का घाव बहुत है, तो जो आदमी मैंने बताया एक घंटे नहीं खड़ा होता इस पाँचों से दर्द हो जाएगा। इसी तरह से जिन लोगों को स्कूलों में दफ्तरों में काम करने के लिए होता तब वो दर्द हो जाता है, लेकिन वो गठिया नहीं है। हाँ, गठिया के लक्षण होते, दर्द हो, जोड़ में सूजन हो, ख़ास तौर से जो गठिया बुढ़ापे वाली बात होती है उसमें सुबह सुबह अकड़ाहट हो। मैं आपको कल ही की बात बताऊं, हमारे कोई परिचित मुझे फ़ोन करते हैं, कहते साहब मेरी पत्नी है, सुबह हाथों में उनको बहुत दर्द होता है और उठने के बाद दर्द होता है। मैंने उनको एक ही कहा और मैं सबको बताऊं, कोई भी पुरानी चीज़ हो, आपके पास पुराना वाहन हो, स्कूटर हो, साइकिल हो, गाड़ी हो, कोई भी हो, जब वो पुरानी हो जाती है उसको चलाने में थोड़ा टाइम लगता है, क्योंकि ये सब चीज़ें हैं बेयर टेयर का फिनोमेना है।
बिल्कुल,
और हमारा शरीर भी 60 साल का होने का मतलब वो 60 साल काम कर चुका है, तो उसकी जो क्वालिटी है या जो उसकी क्षमता है या कहें कि वो कितना अच्छा है, वो उतना नहीं है जितना कि आपका 30 साल पहले था। तो ये आम बातें हैं। यदि कोई दर्शक ये सोचे मुझे सुबह जोड़ों में दर्द हो रहा, थोड़ा सा उठने में टाइम लगता है, तो इसको आप नॉर्मल समझ लीजिए, क्योंकि ये लाइफ का एक हिस्सा है और एक नॉर्मल प्रक्रिया है, इस एजिंग प्रोसेस।
एक एजिंग प्रोसेस है कहीं ना कहीं, बिल्कुल।
इसको आपको ये नहीं देखना चाहिए कि इसमें गठिया। इसके बाद क्या होता है, कुछ लोगों में इतना दर्द होता है कि वो चल ही नहीं पाते हैं और दर्द इतना बढ़ जाता है कि हाथ या पैर मुड़ नहीं रहे हैं, घुटना जहाँ टेढ़ा है वहीं रह गया। तब आपको सच में किसी डॉक्टर को दिखाना चाहिए और डॉक्टर को भी हम तो आपको सबको यही कहेंगे किसी क्वालिफाइड डॉक्टर को ही दिखाएं, क्योंकि होता क्या है कि नीम हकीम खतरे जान। मेरा कहने का मतलब ये नहीं है कि जो लोग इलाज कर रहे हैं वो अच्छा नहीं कर रहे हैं या उनको करना नहीं चाहिए, ये बिल्कुल मेरा मतलब नहीं। लेकिन हाँ, ये मैं ज़रूर कहूँगा कोई समस्या है तो उसको आप प्रोफेशनल के पास जाएंगे तो उसका अच्छा इलाज भी होगा और उसका हल भी अच्छा निकलेगा।
बिल्कुल। इलाज की बात करें तो उपचार से ही संबंधी जानकारी आपसे लेते हैं कि उपचार किस तरह से इस चीज़ का होता है। एक तो जो बुढ़ापे में और एक जो कम उम्र के लोगों को हो रहा है उसका उपचार किस तरह से?
उम्र में देखिए, इसमें दोनों में ही चीज़ है। आप इसको इससे ना डिफ्रेंशिएट किए कि ये बूढ़ा तीस साल में आया साठ साल में। पहले तो ये समझ लीजिए कि जोड़ खराब हो रहा। किसी भी गठिया के लिए आपको एकदम, आपको किसी ने कह दिया मुझे गठिया हो गया तो डॉक्टर के पास दौड़ के नहीं जाना है, क्योंकि घरेलू आज हमारे यहाँ आपके मीडिया के माध्यम से, लोगों की शिक्षा के माध्यम से, स्वास्थ्य सेवाओं की उपलब्धता के माध्यम से अब सब लोगों को पता चल गया। जब आपको दर्द होता किसी तरह से, घर में गर्म पानी से आप सिकाई कर सकते हैं, आपको ज़रूर आराम मिले। घर में कोई आपको मालिश करने वाला मिल जाता है, घर में जैसे सास के लिए बहू कोई मदद कर देती है, पिताजी के लिए बेटा मदद कर दे, थोड़ा भी हाथ मालिश जाएगा तो दर्द मिले। उसके दो कारण हैं, एक तो मालिश है जो कि एक फिजिकल हो गई, और एक साइकोलॉजिकल है। यदि मुझे दर्द है और मेरे ऊपर किसी ने हाथ फेर दिया तो आप समझें कि मेरा दर्द कम होगा कि नहीं होगा।
बिल्कुल,
ये सबसे बड़ी महत्वपूर्ण चीज़ है। तो आप घरों में सिकाई है, मालिश है, दर्द के लिए आप अपना कंसर्न शो कीजिए कि हाँ आपको क्यों होगा, कैसे होगा, आप ऐसा ना करें। और कभी-कभी ये तो हो गई आपकी घरेलू, जब आपको ज़रूरत पड़े तो आप किसी फिजियोथेरेपिस्ट से भी कंसल्ट कर सकते हैं, वो कोई एक्सरसाइज बता देंगे, कुछ मशीनों से कर देंगे, वो भी की जा सकती है। फिर आपको यदि आप माने तो कोई आपको दर्द की गोली पता हो, किसी अच्छे डॉक्टर ने लिखी, तो वो आप ले सकते हैं। नहीं ले सकते तो आप डॉक्टर के पास जाएं। कोई भी डॉक्टर, ये लोगों की बिल्कुल गलतफहमी है कि डॉक्टर के पास जाएंगे तो ख़ास तौर से हमारे जैसे तो सबका ऑपरेशन कर देंगे। नो, ऐसा बिल्कुल नहीं है। हर मरीज़ का ना ऑपरेशन की ज़रूरत है और ना हर मरीज़ ऑपरेशन से ही ठीक होता है, ऐसा नहीं है। और आपकी ये हो कि हम डॉक्टर के पास जाएंगे, वो इलाज बताएं, ऑपरेशन बताएंगे तो हमें ऑपरेशन करेंगे और डॉक्टर कोई ज़बरदस्ती ऑपरेशन करता है, ऐसा बिल्कुल कहीं भी संभव नहीं है। ऑपरेशन तो बिल्कुल कहीं भी ज़बरदस्ती। हाँ, ये है दर्द की गोली बता देंगे, आपको कुछ समझा बुझा देंगे। जो मैंने पहले कहा, वजन एक सबसे बड़ा फैक्टर है कि इसके दर्द को कम करने का, उसका हम फिर आपको देते हैं। यदि हमारी छोटे से वाहन पे जिसमें 50 किलो की गुंजाइश हो और उस साइकिल पे हम 100 किलो रख लेंगे तो उसके टायर तो फट भी सकते हैं और प्रॉब्लम हो सकती है। तो पहला हर आदमी को अपना वजन कम करना। वजन कम करने के दो ही तरीके हैं, खाना कम खाएं, काम ज़्यादा करें और चलें फिरें ज़्यादा, बिना बात के भी चलें फिरें। क्यों? क्योंकि जो आपने डिपॉजिट कर रखा है पेट में वो आपका बर्न होगा और आपका वजन कम होगा।
यानी कि एक्टिव रहें ज़्यादा से ज़्यादा।
बिल्कुल जी। दूसरी आपने कहा कि भाई ऑपरेशन की बातें, यस, जब जोड़ इतने ख़राब हो जाते हैं, आप इसको साधारण तौर पे यदि आप घर में मक्सी चला रहे हैं, आप घर में साइकिल है, आपकी स्कूटर है, कोई मशीन है, यदि वो ख़राब हो जाएगी तो क्या आप उसको रिपेयर नहीं करवाते हैं?
तो आप उसको रिपेयर भी करवाना चाहिए। लेकिन हाँ, रिपेयर के अलग अलग तरीके होते, कोई एक पार्ट ख़राब हो गया तो उसका भी किया, कई बार एक साइकिल का बोल्ट ही ख़राब हो गया, किसी मशीन का टेढ़ापन आ गया तो उसको सीधा किया जा सकता है। जब वो सीधा होगा आप सीधे चलने लगेंगे। हाँ, जब बिल्कुल ख़राब हो जाता तो जोड़ों को बदला भी जाता है, और जोड़ों का बदलना इतना ख़राब नहीं है जैसा लोगों के दिमाग में, भाई जोड़ बदल गए। हमारे से बहुत से लोग कहते हैं अरे साहब जब से पहले तो चल भी रहे थे, जोड़ बदल दिए तो अब हम तो बिल्कुल अपाहिज हो गए। ऐसा नहीं है। उसका कारण क्या ही होता है कि जोड़ फेल होने का एक ही कारण है कि यदि वो प्रॉपरली अलाइन नहीं हुआ, वहाँ हो सकता है डॉक्टर की गलती रही हो या फिर जो डॉक्टर ने हिदायत दी उसको आपने नहीं माना, तब हो सकता है। क्योंकि लोगों को क्या होता मैं तो देखता रहता हूँ, मेरा व्यक्तिगत अनुभव है कि जब लोगों के हम जोड़ बदल देते हैं तो जो लोग सालों साल घर में बैठे रहते हैं, घर से बाहर नहीं जाते हैं, तो वो बहुत इंथुजियास्ट हो जाते हैं और अब वो ये भी करने लगते हैं, वो भी करने लगते, तब ये समस्याएँ होती हैं, वैसे नहीं होती हैं। आज के टाइम में जोड़ों का बदलना बहुत सक्सेसफुल ऑपरेशन है और मैं तो अपने ही हम आपको बताएं, अब इस आपके माध्यम से कहना सही होगा नहीं, बहुत से आप यूट्यूब पे आप वीडियो देख सकते हैं और आप खुद रिजल्ट देख सकते हैं। हम तो करते रहते हैं, लोगों को दिखाते रहते हैं, लोगों को बताते भी रहते हैं।
बिल्कुल डॉक्टर साहब, आप जॉइंट की बात कर रहे हैं, जॉइंट ट्रांसप्लांट की बात अगर हम करें तो बहुत लोग सर्जरी से डरते हैं और पर आपके माध्यम से मैं जानना चाहेंगे कि कितना टाइम लगता है रिकवरी में, कितनी जल्दी स्वस्थ होकर वापस लोग अपने पैरों पर खड़े हो जाते हैं?
डरते हैं बिल्कुल आपका। हाँ देखिए, इसका बिल्कुल सीधा सा है, यदि आप पहले चल रहे थे, सिर्फ दर्द ही था, तो आप दूसरे दिन आप फिर चलने लगेंगे।
जी।
क्योंकि इसको और साधारण हम किसी फिर मशीन से, आप इतना कीजिए कि आदमी इसको आप मशीन से क्या वास्ता है, आदमी का मशीन से सीधा वास्ता नहीं है, लेकिन चीज़ें वही हैं। यदि आपकी गाड़ी की चेन, साइकिल की चेन उतर गई है और उसको किसी तरह से किसी आपने एक मिनट के अंदर उसको चढ़ा दी, तो क्या आप दोबारा दो चार दस किलोमीटर चल सकते कि नहीं चल सकते? सिर्फ उसका सीधा वास्ता। हाँ, कुछ लोग जोड़ इतने ख़राब हो जाते हैं कि महीनों से सालों से कहीं पे चले नहीं होते, बिस्तर में रह जाते हैं, मसल्स वीक हो जाती हैं, मानसिक तौर पे इतना क्या कहते हैं साहस नहीं रहता है, फिर बीमारी से या ऑपरेशन के बाद बड़े चीरे लगते हैं, उनसे दर्द हो जाता है। पहले आप इस तरह से लेटे हुए थे, अब आपका पैर सीधा हो गया तो उससे खिंचाव बढ़ता है। तो इस तरह के ज़रूर होते हैं। तो इनमें आपको किसी को चार हफ्ते लेते हैं, किसी को छः हफ्ते लेते हैं। मैं कहता हूँ किसी को यदि तीन महीने भी लग गए हैं तो हम ये समझते हैं कि अपनी बची हुई ज़िंदगी जो बीस साल, पच्चीस साल, तीस साल की है, तो तीन महीने कौन सी बड़ी चीज़ होती है। यदि हम तीन महीने ऑपरेशन, तीन साल पहले ऑपरेशन से पहले बिस्तर में लेटे हुए थे, तो मैं तो कहूँगा भाई तीन महीने और भी लेट जाओ, आराम से चलने लगो, तो देखिए ज्वाइंट की कितनी अच्छी होती है और आपकी कितना इसकी जो जोड़ की भी लाइफ होती है। यदि लाइफ उसकी होती है तो बढ़ ही जानी है। जब उसको अच्छे ढंग से इस्तेमाल करोगे किसी भी चीज़ को तो वो अच्छे दिन चलेगी और अच्छी ही चलेगी ना।
बिल्कुल। आपने जॉइंट ट्रांसप्लांट की जानकारी भी दी, लेकिन थोड़ा उससे पहले आना चाहेंगे, अगर किसी को अर्थराइटिस की प्रॉब्लम हो तो व्यायाम, योगा, ये सब कितना उसमें अच्छे इफेक्ट लाते हैं?
मेरा मानना है आपने बिल्कुल सही सवाल किया है और इसका उत्तर भी बिल्कुल ही साधारण है। जिस व्यक्ति को, हर व्यक्ति को, मैं कहता हूँ आज ही नहीं, कोरोना की वजह से योग जो है एक बहुत अच्छा सस्ता साधन है अपने आप को स्वस्थ रखने का। और हम लोग तो इस बात के लिए, हम ही नहीं हैं, अपने देशवासी ही इस बात के लिए सौभाग्यशाली नहीं है। और मैं तो मानता भी हूँ कि हम ही लोग सौभाग्यशाली नहीं हैं कि हमारे आयुर्वेद ने हमें ये एक बहुत बड़ा ज्ञान दिया है और बहुत बड़ी ये सोचिए स्वास्थ्य के लिए व्यवस्था दी है। आज योग को हमारे यहाँ ही नहीं है, पूरा दुनिया इसको मानता है। और मैं तो फिर आपके माध्यम से नरेंद्र मोदी जी प्राइम मिनिस्टर का भी इस बात के लिए धन्यवाद देना चाहूँगा और सभी लोगों का जिन्होंने योग को, हमारे जो स्वामी रामदेव जी हैं या जो लोग जितने योग गुरु हैं उन सब का इतना योगदान है कि आज इसको इतना बना दिया है कि अपने देश में तो बच्चा बच्चा जानता ही है। आप दुनिया के किसी भी देश में जाइए वहाँ पे हो रहा है, ये तो मैंने अपनी आँखों से देखा हुआ है। आप कहीं भी जाइए दुनिया में योगा के क्लास चल रहे हैं, योगा के होंगे। योगा मैं सबसे आपके इस माध्यम से सबसे कहूँगा, मैं तो चाहूँगा कि आप 15 मिनट के लिए, आधे घंटे के लिए, एक घंटे के लिए यदि योगा करते हैं, और योगा बहुत आसान, देखिए कुछ जो जैसे प्राणायाम है, वो जो अनुलोम विलोम है, या साधारण सी आपको ब्रीदिंग एक्सरसाइज है, या थोड़ा सा उठना बैठना एक्सरसाइज, इसमें कौन सी समस्या है?
जी,
यदि हम अपने 24 घंटे में आधा घंटे इसके लिए, जो स्वास्थ्य के लिए
कहीं ना कहीं अर्थराइटिस के भी इसमें सकारात्मक प्रभाव देखने को मिलते हैं।
नॉट ओनली आर्थराइटिस, पूरी ये शरीर को ठीक रखता है।
जी।
और योगा तो एक बहुत अच्छी, मैं तो सबसे कहूँगा कि खुद करें।
हम्म। बिल्कुल।
मैं तो खुद भी इसको करता भी हूँ। लोग मेरे से ही पूछते हैं डॉक्टर साहब आप बहुत यंग लगते हैं तो क्या कारण है?
बिल्कुल,
तो मैं कहता हूँ मैं कोई ऐसी खास चीज़ नहीं, खाना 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 पीना, काम करना, यही सबसे अच्छी सलाह।
यानी कि योग करेंगे तो डॉक्टर पे भी कम आना पड़ेगा। बिल्कुल जी। जी बिल्कुल। खान पान की अगर बात करें डॉक्टर साहब, तो जिन लोगों को अर्थराइटिस है उनको कौन-कौन सी चीज़ों को खाने से परहेज करना चाहिए खास तौर पर?
देखिए, इसमें हम खास तौर से उन लोगों के लिए जिनको आप गठिया की शिकायत कहते हैं, जिनको जोड़ों में दर्द होता है, जिनको रूमेटॉइड आर्थराइटिस टेक्निकल भाषा में कहते हैं, उनके लिए हम ये ज़रूर कहेंगे कि जिनको ये होता है उनको कुछ खाने से दर्द बढ़ जाता है। जैसे वो यदि खट्टी चीज़ें लेते हैं तो उनको दर्द बढ़ जाता है, चाहे वो दही हो या कोई भी खट्टी चीज़ लेते हैं। कुछ लोगों का ये भी हमने चावल खा लिया, कुछ लोगों, तो मेरा उन लोगों से यही निवेदन है, आपको पता चल गया कि इस चीज़ से हमें समस्या बढ़ती है तो उस चीज़ को आप ना करें।
दूसरी जो एज रिलेटेड आर्थराइटिस है या ऑस्टियोआर्थराइटिस है, उसमें किसी भी खाने पीने से दर्द का कोई वास्ता नहीं। एक यूरिक एसिड होता है जिसको गाउट की शिकायत कहते हैं, उन लोगों के लिए ज़रूर है जब वो प्रोटीन लेते हैं, ज़रूरत से ज़्यादा लेते हैं तो उनको गाउट की शिकायत होती है, गाउटी आर्थराइटिस होती है। उनके लिए हम यही कहते हैं कि प्रोटीन का कम से कम लें, जो उनके हिसाब से लें, ज़रूरत से ज़्यादा नहीं लें। ख़ास तौर से उन लोगों को होता है जो जिम में जाते हैं, बॉडी बिल्डिंग करते हैं, या जिनको लगता है कि हमें बहुत करना है, और उन लोगों को भी जिनके पास पैसा बहुत आ गया है तो वो समझते हैं कि भाई हम बाज़ार से प्रोटीन लेंगे और तो फिर हमें और कुछ फल फूल खाने नहीं पड़ेंगे और इससे हमारा। लेकिन आप ये सोचिए, शरीर के स्वास्थ्य के लिए आपको खाना ही ज़रूरी नहीं है, खाने में आपको संतुलित आहार की ज़रूरत है। यदि हमसे पांच चीज़ों में कहा जाए आपको रोटी खानी, चावल खानी, दाल खानी, पानी खाने, दूध खाना, दही खाना, यदि हमें एक ही चीज़ दे दी जाए तो कितनी देर काम करेगी? और आपको लगता है ज़रूरत में तो आपको काम हो जाए, वैसे नहीं। तो हर किसी को बैलेंस डाइट लेनी चाहिए और बैलेंस डाइट में यही है, कोई ख़ास चीज़ नहीं है कि किस हिसाब से आपको तेल लेना है, किस तरह से उसमें कार्बोहाइड्रेट लेना है, कितना आपको प्रोटीन लेना है। बहुत साधारण तौर पर हम आपको बताएं, प्रोटीन किसी के लिए भी एक किलोग्राम के लिए एक ग्राम की ज़रूरत होती है। और प्रोटीन जो हमारे यहाँ हमारे देश में है वो दालों से मिलती है, दूध दही से मिलती है, और जो जो लोग नॉन वेज खाते हैं उनको मीट से मिलती है, और इसके अलावा कुछ भी नहीं है। और सबसे यदि जो नॉन वेज खाते हैं या जिनको कहें तो एक अंडा भी प्रोटीन का बहुत अच्छा साधन है।
बिल्कुल। डॉक्टर साहब, कई लोग ये भी जानना चाहते हैं कि मौसम की अगर बात करें तो कहते हैं कि सर्दियों में अर्थराइटिस की शिकायत उनकी बढ़ जाती है, तो क्या ठंड या मौसम में परिवर्तन भी अर्थराइटिस की समस्या को प्रभावित करता है?
बिल्कुल आपने वैसे सही कहा है और आपका अनुभव भी होगा। आप ये सोचिए कि हमें सुबह गर्मी में उठने में ज़्यादा दिक्कत होती है, जाड़े में रजाई से निकलने में।
बिल्कुल, जाड़े में समस्याएं ज़्यादा होती हैं।
जाड़े में समस्या होती है और जिनको दर्द होता है उनको और भी समस्या होती है। उसका दर्द का आप ये देखिए, टेक्निकल बात है, दर्द को कम करने के लिए खून का बहाव सबसे ज़्यादा होना चाहिए। जब खून का बहाव आएगा तो जो टॉक्सिक मटेरियल है वो निकल जाते हैं। इसको आप ऐसे सोचिए कि बाथरूम में यदि गंदगी पड़ी है तो हम जितना पानी डालेंगे उतनी ही सफाई होगी। तो इसी तरह से है कि जब जाड़े में सब गठिया वालों को एक, और मौसम के भी, जैसे इस समय ह्यूमिड मौसम है, आर्द्रता बहुत है, चिपचिपाहट जाए, गठिया के मरीजों में दर्द हो जाता है, बढ़ जाता है। हम उन सबसे कहते हैं और आपके माध्यम से कहेंगे कि आप लोगों को इस मौसम में तो दवाई को बदलने की ज़रूरत नहीं है। जो आप दवाई ले रहे हैं उसको लेते रहिए, बल्कि उसकी डोज भी बढ़ा दीजिए, वो भी डॉक्टर के सलाह से, तो कम से कम आपका, क्योंकि मौसम का ख़ास तौर से रूमेटॉइड आर्थराइटिस का ह्यूमिडिटी से सीधा वास्ता है, कोल्ड से सीधा वास्ता है। हमारे यहाँ तो कम है। यदि आप यूरोप की बात करें तो यूरोप पर रूमेटॉइड आर्थराइटिस बहुत कॉमन बीमारी है, क्योंकि वहाँ ठंड भी है और कुछ एक्टिविटी भी है, इस तरह से कुछ हद तक जेनेटिक का भी रोल आता है, तो ये तो होता है।
बिल्कुल।
तो डॉक्टर साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमारे कार्यक्रम में आए और अर्थराइटिस से संबंधी आपने इतनी अहम जानकारी हमारे दर्शकों को दी। आपका एक बार फिर से हमारे कार्यक्रम में आने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
मैं तो आपको भी धन्यवाद दूंगा, दूरदर्शन को भी दूंगा और दर्शकों को दूंगा, धन्यवाद दूंगा, नमस्कार करूं कि आपने मुझे अवसर दिया कि मैं अपनी बात को आप लोगों के माध्यम से दूसरे लोगों को बता सका।
बिल्कुल, धन्यवाद डॉक्टर साहब।
नमस्कार।
तो दर्शकों उम्मीद करते हैं आपको आज का हमारे एपिसोड बेहद पसंद आया होगा और अर्थराइटिस से जुड़ी आपकी जो भी समस्या है वो भी कहीं ना कहीं इस कार्यक्रम के जरिए आपकी समस्याओं का समाधान हुआ होगा। फिलहाल के लिए दीजिए हमें इजाज़त, नमस्कार।
नमस्कार।